Hey guys, welcome back to my channel, मैं हूँ नतेश आज के पीस प्रोडियो में आपसे बात करने वाला हूँ Direct Entry Root के बारे में CE Course में किस तरीके से आप Direct Entry ले सकते हैं इसके बारे में ये वडियो होने वाली है Last video मैंने ये डिस्कुस कर रहा हो था कि आप किस तरीके से CE बन सकते हैं बताया हुआ था उस वीडियो में मैंने डीटेल में explain किया था सी foundation root के बारे में और direct entry root के बारे में भी मैंने बताया था लेकिन उसमें थोड़ा कम बताया था बिकॉस उस वीडियो में अगर explain करने लगता तो बहुत जादा lengthy video हो रही थी और बहुत जादा confusion भी हो जाता तो उस वीडियो में ये promise करा था कि डीटेल रूट के लिए मैं एक separate video बनाऊंगा और finally इस वीडियो में मैं आपको direct entry root की complete procedure आज मैं बताने वाला हूं तो आज की वीडियो होने वाली है guys, direct entry root के बारे में complete procedure, full detailed explanation के साफ मैं बताने वाला हूं तो चली वीडियो को शुरू करता है Before that, one very important update for you all guys, CAFX is now on Telegram also, Telegram पे guys आपको search करना है CAFX और आपको CAFX का ये official channel मिल जाएगा, इस पे जितने भी latest updates होंगे आपको Telegram पे भी मिल जाया करेंगे सबसे पहले बात करते हैं guys की direct entry root क्या होता है, obviously जैसा इसका नाम है direct entry root इसमें क्या होता है कि आपके CA में जो तीन levels होते हैं, जैसा कि मैंने last video में बताया था, CA foundation, CA intermediate और CA final, इन तीन levels में CA goes divided होता है तो अगर आप direct entry root के through admission लेते हैं तो आपको जो पहला level होता है, यानि कि CA foundation का level होता है, उसको आपको exempt कर दिया जाता है, यानि कि आपको CA foundation में appear नहीं करना होता है और इसलिए इस root का नाम direct entry root रखा गया होता है कौन इसके लिए eligible होता है इसके लिए दो type के student होते हैं जो CA course में direct entry ले सकते हैं पहले तो वो student होते हैं जो कि graduate या post graduate है और दूसरे वो student होते हैं जिनोंने ICSI या फिर ICMAI का intermediate level cross कर रखा हुआ है CS या CMA course का inter level जिनोंने clear का रखा है उनको भी यहाँ पे direct entry मिल जाती है into CA course अब मैं इन दोनों ही टाइप के students के बारे में one by one आपको बताता हूँ पहले मैं बताता हूँ कि अगर आप graduate या post graduate student है तो किस तरीके से आप direct entry ले सकते हैं अगर आप graduate है from commerce stream यानि कि आपने bcom या mcom करा हुआ है तो उस case में आपको minimum 55% marks आपके होने चीह हैं और अगर आप other streams से आ रहा हैं यानि कि BA, BAC, MA या MSC करा हुआ है तो उस case में आपके minimum 60% marks होने चीह हैं केवल तभी यह जाकर कि आपको CA course में direct entry मिल सकती है यानि कि अगर आप graduate या post graduate है उसके बाद भी आपके इतने percentage नहीं आता है तो उस case में आपको CA course में direct entry नहीं मिलने वाली तो यह चीज़ आपको ध्यान एतना है कि graduation या post graduate के साथ ही साथ आपको minimum percentage criteria भी follow करना पड़ता है अगर आप certain percentage criteria follow कर लेते हैं उसके बाद आप सीधे eligible हो जाता है for registering into CA intermediate course CA intermediate में register करने के बाद अब आपको क्या procedure follow करना है आपको यह बताता हूँ पहले आपने CA intermediate में register कर लिया उसके बाद आपको 4 weeks की ICITSS training complete करनी पड़ती है जो की mandatory होती है ICITSS training के बारे में आपको detailed video चाहिए गाइस तो मैंने उसे already upload कर रहा है चैनल पर तो आप उसे अभी जाकर के देख सकते हैं 4 weeks की ICITSS training complete करने के बाद आपको join करनी पड़ती है CA internship जी हाँ CA dedicated route के तुरू अगर आप admission लेते हैं तो आपको बिना किसी examination के सीधे आपको internship यानि कि जो आर्टिकल चैनल करने के बाद आपको clear करना होता है बोध ग्रूप of CA Intermediate आपको दोनों ग्रूप clear करने पड़ेंगे CA Intermediate की और उसके बाद आप आप register करेंगे CA final के लिए CA final में register करने के बाद आपको again एक training करने पड़ती है जिसका नाम है Advanced ICITSS basically जिस तरीके साब आपने Intermediate के बाद ICITSS किया था उसी तरीकी का एक course final registration के बाद आपको complete करना पड़ता है जिसका नाम है Advanced ICITSS Advanced ICITSS guys आपको complete करना पड़ता है during last 2 years of your practical training यानि कि जब आपका पहला साल article chip का बीच चुका है total 3 साल की article chip होती है आपका जब पहला साल बीच चुका है तो last के 2 years पे आप कभी भी अपना Advanced ICITSS complete कर सकते हैं और इसके बाद guys आपको complete करना होता है CA final का examination आप guys CA final का examination दे सकते हैं during your last 6 months of practical training या उसके बाद आप कभी भी दे सकते हैं और CA final का examination देने के बाद आपको उसे clear करना होता है और CA final का exam जैसे ही आप लिए करते हैं आप एक CA बन जाते हैं तो यह तो हुआ guys procedure कि अगर आप graduation या post graduation के बाद आप CE में direct entry लेते हैं तो किस तरीके सापको क्या-क्या step follow करने होते हैं यह मैं आपको बता दिया अब बात करते हैं guys कि अगर आपने CS या CMA की inter level clear कर रखे हैं तो उस case में आप CE course में किस तरीके से direct entry ले सकते हैं और उसके बात क्या procedure होगा अब आपको यह बताने वाला हूँ guys अगर आप एक CS या CMA student है और आपने CS या CMA का intermediate level already clear कर रखे हैं तो उस case में आपको CE course में direct entry मिल सकते हैं और आप सीधिया register कर सकते हैं for CE intermediate CE intermediate पर register करने के बाद guys आपको complete करना पड़ेगा minimum 8 months का study period और उसकी साथ साथ आपको complete करना पड़ेगा 4 weeks की ICIT SS training और इन दोनों को ही complete करने के बाद आप appear कर सकते हैं for CE intermediate examination और CE intermediate examination का कोई भी एक group यानि की first group या second group दोनों में से कोई ही group clear करने के बाद आप join कर सकते हैं your articleship training अब यहाँ पर गाईज अगर आपने एक group clear करके आपने articleship join कर ली हैं तो आपको articleship के दोरान आपका second group clear करना पड़ेगा अगर आपने बोध group clear करने के बाद CE articleship join करी हैं तो आप सीधिया register हो सकते हैं for CA final गई CA final register करने के बाद आपको फिर से training complete करने पड़ेगी जिसका नाम है advanced ICITSS advanced ICITSS जैसा कि मैंने अभी बताया आप अपने practical training के last two years में कभी भी आप complete कर सकते हैं और उसके बाद आपको clear करना पड़ेगा CA final examination CA final examination आप दे सकते हैं during your last six month of practical training यारे कि आपका जब last six month of practical training चल रहा हो और थाई साल की आर्टिकल चेप पहले complete हो चुक्के तो उस case में आपका जो भी अटेंड पढ़ रहा हो आप CA final का 10 दे सकते हैं और आपको CA final का exam clear करना होता है और अगर आपने last six month में आपने exam दिया हुआ CA final का और आप उसे clear करते हैं तो आपको CA clear करने के बाद आपका remaining जो practical training का period होगा वह आपको complete करना पड़ेगा अगर आप पूरे तीन साल की training complete करने के बाद आप आप पीर करते हैं तो जैसे ही आप एक से बन जाते हैं तो यह होता है गाइस complete procedure अगर आप आप CES या CMA के intermediate level के student है और आप CA course में direct entry route के through admission लेना चाहता है तो इस तरीके से आपको यह step follow करना पड़ते हैं आपके CA बनने के लिए अब गैस question आता है आप में से बहुत सारे student यह पूछते हैं कि कौन सा route जाधा better होता है यानि कि आपको जो traditional method है यानि कि जो CA foundation route होता है उस route के through admission लेना चाहिए या फिर आपको direct entry route के through admission लेना जाधा सही होता है गैस दोनों ही route के कुछ अपने फाइदे हैं और कुछ एक नुकसान भी है तो मैं आपको pros and cons बता लेता हूँ फिर यह आपके उपर आप किस तरीके से decide करते हैं आपके लिए कौन सा method best suitable होगा यह आ आपको सीधी नौ आईने की पहले आर्टेकल्शिप complete करनी पड़ती है अब यहां पर गाइस problem यह होती है कि जब आप आर्टेकल्शिप जॉइन करने के लिए किसी फर्म में जाते हैं तो उस case में आपको आर्टेकल्शिप मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है आपके पास experience नहीं होता तो उस case में आपको सीधी फर्म्स हायर नहीं करती यह बहुत प्रॉब्लम होती है विकॉज आप आपने सीधी का इंटर्मेरिट एग्जाम क्लियर नहीं करा होता तो सीधी फर्म्स जो होती हैं बहुत दाद हैं डरेक्टेंटरी रूट वाले students को रखने के लिए अगर आप सीधी का इंटर्मेरिट एग्जाम क्लियर करके आते हैं तो आपको ट्रेनिंग मिलने में बहुत ही इस होती हैं लेकिन गाईज सीधी डरेक्टेंटरी रूट उनके लिए बेस्ट हो सकता है जिन्होंने सीधी सीधी में का इंटर्मेरिट लेवल कॉलिफाई कर र प्योर बेनिफेट रेक्टेंटरी रूट के लिए लेकिन जो ग्राजुविशन के बाद आना जाते हैं उनके थोड़ा सा ट्रेनिंग को लेके प्रॉब्लम होती हैं लेकिन अगर आपको कोई रेफरेंस वगयरा है आपकी कोई जान पहचान की लोग है जो आपकी ट्रेनिं की जो लीफ्स होती हैं उनको लेकरके इंप्लॉयर्स आपके परिशान रहते हैं इसलिए वो आपको ट्रेनिंग पर रखने में हेसिटेंट होते हैं अगर आपको कोई रेफरेंस वगयरा है तो आपके लिए एचिस बेनिफीशल हो सकती है आपको जो नॉमल रूट होता है उसमें obviously वो लंबा रूट होता है आपको तीनो लेवल क्रॉस करने पड़ेंगे उसके बाद आप कॉलिफाई होते हैं तो आपको उसमें एक अडिशनल लेवल सी ये पांडेशन आपको एक अडिशनल लेवल आपको कॉलिफाई करना पड़ता है तोड़ा सा लंबा रूट इस वीडियो मैंने डिरेक अंटेशनल रूट को पूरी तरीके से एक्स्पेंड कर दिया है और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजे ताके मैं ऐसे यूसफल और इंपरमेटर अपडेट्स आपके लिए क्यों कि यूजय मिला सकुम थाइक यू वरी मज़ थाइस